लाल आलू गाई है आलेंड क्या रेट विकाई है कितना एक हजार एक हजार इक्कीस रुपए है निव आलेंड है अच्छा हम आपको पास फिर आएंगे आलू दिखादे एक बार यह निव हाइलेंड लाल आलू गाई है एक हजार इक्कीस रुपए कंटल विकाई है क्वाल्टी देख सकते हैं आप मोटा आलू है छटा लग रहा है मुझे चट्टे आलू के भाव आज ठीक है गड़ में भाव कम मिलता है एक हजार इक्कीस रुपए कंटल विकाई है लालालू के हैं यह पुखरा जो ख्याती से कम निकलता है तो फिर आप लोग नहीं करते जो ज्यादा निकलता है कि महलें जिसको लाल करता है और जिसको सफेद अच्छा लगता है कुछ लोग मिट्टी के वज़े खरते हैं कि काली मिट्टी होती है तो पीली मिट्टी सफेद मिट्टी के आलू के रेट में बहुत अंतर होता है सभात झsite रफी हैं तो आगर आगर ये पीली मिटी वाला आलू सफेद आलू करेंगे चुसको फोल्स करेंगे तो कालाकाला दिखता है और यह लालालो में पीली पीडी देखीं नहीं जाती है इसमें तो मुझे मेरे जहां त Licht जो बहुत अच्छे गाऊंगे और यह मेहमुद्बूर कांवराज के अच्छा आप यह बता सकते हैं कि कुछ लोग यह भी पूछते हैं कि भाई अच्छा आलू करें तो कैसे क्या डाला चाहिए कुछ बता सकते हैं अच्छा आप लागत कितनी लगानी चाहिए उसको यह पता ही नहीं होते हैं उसको यह पता ही नहीं कि खाति डालनी पड़ती है उसमें पहले घुरा पड़ता घुरा कितना डालना चाहिए अच्छा जुताई बहुत करनी पड़ती है मैंने सुना अच्छा मतब खेत एक दम बुरबुरा हो जाए अच्छा पानी कितने लगा जाते आलू में इस साल तो बारिस हो गई बैसे पानी कितने लगाने चाहिए पहला पानी कितने दिन बादटाई मतलब आलू बाहर निकलाए तब लगाना चाहिए कभी-कभी तो मैंने देखा कि आलू नहीं निकलता तभी बानी लगा देते हैं झाल बत्व जचितल दोट तो दुखाला दो जारा दो मैं है उत्व हुआती जयका हुआती।